सब को यार बहुत बहुत वेलकम है हमारे इस ब्रांड न्यू एक्स्क्लूजिव जे में 2023 ट्रिक्स चीट कोर्स के कोर्स में 24 जानवरी शिफ्ट 2 पिछले एपसोड में शिफ्ट 1 लिया था 11 बश्न लिये था एनाइटी हासिल करी थी मैंने तो मैं चाहता हूँ आप भी एनाइटी हासिल करो और ऐसा लोग कहते हैं कि ट्रिक्स चीट कोर्स में जो आयुष्ट सर है वो विजय ही पा चुके हैं वन डॉट हो से आप सारे फंडामेंटल सिफ जाओगे ट्रिक्स के सारे इस स्कोर्स इस अल अल आउट दी फाइटिंग स्पिरिट इन दो एपिसोड से आप जंप मारोगे 30-40 मांक का जंप आप मारोगे पोटेंशल स्कोर को बढाना वही स्कोर्स का जब परपस है किस तरीके से आपको ट्रिक्स लगारा है आपको इस स्पोर्स का कम से कम 5,000 गुना रिटर्न दिलने वाला है आपके इसमें क्या हुआ है आपके इसमें कम से कम जो आप्शन एजिमने टू एक डी का आया टू अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो आपको मैं बता दो चैनल को सब्सक्राइब कर लो आपको फाइदा कैसे होगा मैं बताता हूं एक तो आपको free playlist का link मिलेगा description में ठीक है, free playlist किया है, tricks and cheat codes का playlist है, जिसके अंदर में pre-selected questions आपको देखने को मिलते हैं, और YouTube पे सीरीज चलती है, पुरी की पुरी, आपको इसका link description मिलेगा, playlist को आप लोग जो है, follow करो, इसके अंदर में hundreds of episodes हैं, right, next हमारे पास में जो paid codes है, ठीक है, अगर आपको ये tricks and cheat codes benefit कर रहा है, तो आप लोग paid codes में enroll कर लेना, 10 से 12 गंटे का ये exclusive structured tricks course होता है, इसके अंदर में एक तो आपका mindset develop होता है, आप जड़ से सारी चीजों को समझते हो, tricks आप सारे structured way में cover करते हो, latest papers आप cover करते हो, और exam temperament में कैसे tricks लगाना है, exam time scenario में कैसे tricks लगाना है, किस तरीके से म मैं अपने number बढ़ाया था, jman के अंदर में, पूरा उसका demonstration ये आप लोग जो है course के अंदर में देखोगे, जैसे यहाँ पे क्या है, पहले से selected questions आपको दिख रहे हैं, course के अंदर में आपको बहुत सारे ऐसे episodes दिखते हैं, जहाँ पर पहले से selected questions नहीं रहते, on the spot tricks आपको लगा के दिखाया जाता है, कुछ गलतिया भी होती है, कुछ सही भी होता है, risk management, calculations, mathematics, कितना सही होगा, कितना गलत होगा, सब कुछ अगर fundamental से आपको cover up करना है, अपने लेटरम के लिए हमारे पास में, jman 2023 के exclusive tricks course में आप लोग इनरोल करो, link उसका आपको description में दियावा है, अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, दोनों question को आप देखो, चौक जाओगे आप लोग जैसे हम लोग इसका solution करेंगे, सबसे पहले आपको दियावा है, देखो, क्या दियावा है, n-sided polygon दियावा है, तो ऐसे question में आप use करोगे, assumption method, क्या use करोगे, assumption method, ठीक है, assumption method में यहा example आप देखो, जैसे क्या है, n की value आप let कर लो 3, कुछ भी कर सकते हो, 2, 3, 4, जो आपका मन, 3 कर लो, 3 करने से क्या हुआ, हमारा एक एक resistance का value है, वो r by 3 हो जाएगा, है न, कहने का मतलब है, 1 की value अगर r है, उसको 3 पार्ट में तोड़े, 1 की value अगर r है, उसको 3 पार्ट में ठीक है, तो कितना हो जाएगा, r by 3, r by 3, r by 3, यही तो हो जाएगा न, अब इन तीनों को आप जोड़ दो triangle में, n-sided polygon है न, हमने n के value 3 ले ली तो triangle बनेगा, triangle बनेगा तो ऐसा हो जाएगा, है न, triangle बनेगा, तो यह ऐसा हो जाएगा, अब इसको आप जोड़ दो battery के साथ मे इसका equivalent निकाल लो, इसकी value कितनी है, r by 3, इसकी कितनी है, r by 3, इसकी कितनी है, r by 3, equivalent निकालोगे, तो यह दोनों series में इसके साथ parallel में, तो यह दोनों series में कितना हो जाएगा, 2r by 3 और यह parallel में हो जाएगा, r by 3, तो formula होता है, r1, r2 upon r1 plus r2, r equivalent आजाएगा, आपका 2r by 3, into r by 3 upon r1 plus r2 मतलब कि 2r by 3 plus r by 3 तो इसको solve करके आपको मिल जाएगा final value यह आपको मिल जाएगा 2r square by 9 r which is equals to 2r upon 9 2r upon 9 आपको इसकी value जो है मिल जाएगी क्या आपको बात समझ में आ रहा है तो देखो यह एक general question था जिसमें n की value कुछ भी हो सकती आप 4 ले सकते हो 3 ले सकते हो 2 ले सकते हो हमने specific 3 ले लिया और पड़ाफट से इसको solve कर लिया 3 लेने से क्या हुआ individual resistance की value r by 3 हो गई इतना सा बात है अब हमें assumption method को क्या करना है options में भी put करना है जो value हमने n की यहाँ पर ली है हमने हमने कितनी ली n की value 3 ली उसको options में put करो अगर आप n की value 3 को options में put करोगे तो यह क्या आएगा आपका 3 minus 1 into r upon 3 to 6 minus 1 तो यह कितना आ रहा है 2 r upon 5 तो यह option eliminate होगे आपको 2 r upon 9 चाहिए समझ रहे हो फिर यहाँ पर आप अगर डालोगे तो n की value अगर आप 2 डालते हो let's say तो आपका आएगा 2 square sorry 3 डालना है न 3 डालते हो 3 square r upon 3 minus 1 तो यह कितना आ गया हमारा यह आ गया हमारा 9 r upon 2 आ जाएगा तो यह भी क्या होगे हमारा eliminate होगया समझ रहे हो option 3 में अगर आप देखते हो तो n की value 3 डालो तो 3 minus 1 r upon 3 square 9 तो यह देखो 2 r by 9 आ गया तो यह हमारा सही answer हो जाएगा और option 4 में अगर डालते हो तो आपको मिलेगा 3 minus 1 r upon 3 2 r by 3 आ जाएगा तो यह आपका eliminate होगया 2 r by 9 किसमें आ रहा है सिर्फ option 3rd में आ रहा है तो option 3rd is the correct answer जिसकी value हो जाएगी n minus 1 into r upon n square ठीक है तो यह क्या था हमारा assumption method हमने क्या assume किया हमने polygon को triangle assume कर लिया n की value 3 ले ली n की value 3 ले ली तो हमारा circuit बन गया इस तरीके का उसके हिसाब से equivalent निकाल लिया और n की same value को options में put करके देख लिया आप देखो आपको पूचा ISO electronic ठीक है ISO electronic का मतलब क्या है electron number same हो इतना ही तो मतलब है न अब एक बाब बताओ समझना मानलो मेरे पास 10 चॉकलेट है तुमारे पास भी 10 चॉकलेट है ठीक है तो अगर मैं बोलूँ कि भाई या या सॉरी मानलो मेरे पास 10 चॉकलेट है आपके पास 11 चॉकलेट है ठीक है मानलो मैं 2 चॉकलेट दान कर दूँ तो मेरा 2 मानलो मैंने 2 चॉकलेट दान कर दिया और आपने भी 2 चॉकलेट दान कर दिया तो आप दोनों के पास कितना बचेगा मेरे पास 8 और आपके पास 9 क्या हम दोनों के पास same number of chocolate है नहीं है न नहीं है न, उसी को electron से relate करो, मानलों किसी के पास 10 electron है किसी के पास 11 electron है इसने भी 2 दे दिया इसने भी 2 दे दिया, तो इसके पास बचा 8 इसके पास 9, क्या यह दोनो isoelectronic है, नहीं है न, समझ रहो तो दो अलग-अलग element अगर same number of electron lose करे या gain करे, तो वो isoelectronic नहीं हो सकता, possible ही नहीं है, अलग-अलग element है न यार, तो simple सी बात है यहाँ पर आप देखो, oxygen 2- और sulfur 2-, यह दोनो अलग-अलग element है, लेकिन इन दोनों का electron जो है, दो-दो gain किया दोनों ने तो यह isoelectronic possible ही नहीं है, क्योंकि दो अलग-अलग element है, मतलब कि पहले अलग-अलग amount of chocolate था, दोनों ने दो-दो chocolate ले लिया, तो क्या final amount बराबर हो गया chocolate का, नहीं, तो यह option क्या हो गया हमारा eliminate, same आप देखो अलग-अलग element है, तीनों के पास अलग-अलग number of chocolates थे, तीनों ने दो-दो chocolates दान कर दिये, तो तीनों के पास अभी भी अलग-अलग ही है, ISO electronic तो हुए नहीं, तो यह भी क्या हो गया, हमारा eliminate हो गया, same आप देखो कि last option eliminate हो जाएगा, li plus, na plus, ठीक है, यह दोनों क्या है, अलग-अलग element है, same charge है, यहाँ पर भी आप देखो, mc2 plus और ca2 plus, अलग-अलग element है, लेकिन same charge है, तो यह भी क्या है, eliminate हो गया, सिर्फ option third ऐसा option है, जहाँ सब के charge अलग है, plus, minus, two plus, three plus, सारे के charge क्या है, अलग है, तो option third हमारा साई हो जाएगा, समझ रहो, तो अलग-अलग element के charges भी अलग-अलग ही होंगे, तभी वो ISO electronic क्यलाएगा, तो हमको यह सारी चीजों से तो मतलब भी नहीं है, बहुत सारे बच्चे क्या question छोड़ देते, सोचते यार, यह सब कुछ calculate करना पड़ेगा, अरे भाड में जाने तो यार, जुगार से आपके तीन option या पर eliminate हो गए, समझ रहो, तो यह जुगार बुद्धी इस तरीके से help करती, काफी सारे बच्चे क्या ना, tricks and cheat codes को सोचते है रही है, क्या घटियासी चीज है, यह घटियासी चीज नहीं है यार, मैं खुद यार NIT तरीची से पढ़ागा हूँ, ठीक है ना, तो मुझे पता है पढ़ाई की importance क्या है, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ अगर आपका जुगार बुद्धी होगा ना, तो आप जो questions all नहीं भी करते हो, वहाँ पर भी आप कुछ कर पाओगे, यह tricks and cheat codes का mindset डवलप करना बहुत ज़दा ज़रूरी है, और वो इन दोनों तरीकों से हो सकता, आप free playlist देखोगे, इससे भी हो सकता है, paid course देखोगे तो एक cutting edge आपको मिल जाएगा, क्योंकि इसके अंदर में exam time scenario में कैसे आपको tricks लगाना है, वो सिखाया जाएगा, episodes है, ठीक है ना यार, बाकी तो बस यही बात है, NIT हासिल करी थी मैंने, तो मैं चाहता हूँ, आप सी NIT हासिल करो, ऐसा लोग कहते हैं कि tricks and cheat codes में जो आयुष सर हैं, वो विजय ही पा चुके है, 1.0 से आप सारे fundamentals इफजाओगे tricks के सारे, this course is all about the fighting spirit, इन दो episode से आप jump मारोगे, 30 to 40 marks का jump आप मारोगे, पोटेंशल स्पोर को बताना, वही स्पोर्स का पर्पस है, बिना पहले से questions देखे, किस तरीके से आपको ट्रिक्स लगाना है, आपको स्पोर्स का कम से कम 5,000 गुना रिटर्न मिलने वाला है, आपके से कम से कम दो आप्शन है जो मिलने टू, एक है D का आया टू, आप देखे,